सिर्फ एक चूड़ी से बनाईए सुन्दर सा जूड़ा हलो फ्रेंज वेलकम बैक टू माई चैनल तो आप लोग कैसे हैं आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे तो आज की टिप्स महिलाओं के लिए बहुत ही खास है इस तरह से एक चूड़ी आपको लेनी है कोई भी कड़ा ले लीजिए जो की टूटे ना काच की चूड़ी लेंगे तो ये इसका टूटने का डर रहेगा लेकिन एक कड़ा ले लीजिए सभी के घर में मिल जाता है फिर कोई कड़ी की एक पटी लंबी सी पटी काट लीजिए और उसको इस तरह से पहले लपेट लेजिए ताकि इसको लपेटने में आसानी हो जाए अब इस चूड़ी के उपर हमें ये पूरा कपड़ा लपेट देना है और इससे इतना सुन्दर जूड़ा बनता है जो कि आपको पालर में जाके बनवाते हो आप घर में सिर्फ पांच मिनट में जूड़ा बना करके तैयार कर लोगे और बहुत ही सुन्दर बनेगा तो आज की टिप्स खास कर महिलाओं के लिए है तो प्लीज आप लोग एंड तक जरूर देखना ये बहुत ही कमाल का वीडियो लेकर के आई हूँ जो कि आप लोगों के बहुत काम आने वाला है क्योंकि जूड़ा लगाना हर किसी को पसंद होता है लेकिन यही होता है कि अ अपने आहांस से हम खुछ से जूड़ा कैसे लगाया हो ये इतना अच्छे से बन जाता है थोड़ा सा वीडियो मैंने फाष्ट कर दिया है क्योंकि इसको लपेटना ही था तो देखे इस तरह से इस पर लपेटते चले जाना है पूरी पट्टी साड़ी की हमने भाड़ी थ तो उस हिसाब से आप इसमें छोटा बड़ा रख सकते हैं तो देखे हमने पूरी लपेट के तयार कर लिया अब ये हमारे बालों के साइज का हो गया आप क्या करिए दो पट्टी आपको काले कपड़े की जाहिए जो की थोड़ा सा चोड़ी काट करके इस तरह से हम पलट लगा सकते हैं जैसे कोई भी हो आपके पास जो भी कपड़ा है आप उस पे लपेट सकते हैं तो देखे इस तरह से हमें इस पूरी चूड़ी को कबर कर देना है अब ये जो काला है इस वज़े से आगर गलती से आपका ये बालों से जिसके बाल बहुत कम है उसके लिए ये जूड़ा हम बनाएं तो देखे इसी तरह इसे लपेट देना है पूरी पटी एक पटी में नहीं होगा इसलिए हमने दो पटी इसकी काले कपड़े की काट लिए तो देखे ये सूती कपड़ा है इससे आपका जूड़ा बहुत ही सुन्दर बनके तयार हो जाएगा क्योंकि आज की टिप्स इस समय त्योहार चल रहे हैं और साधियां भी आ रही हैं तो हर कोई हर लेडी जही सोचती है कि हम जूड़ा बनाएं लेकिन पालर जाना पड़ेगा इस वज़े से आप घर पे ही सुन्दर सा जूड़ा बना सकते हैं तो देखे दूसरा दूसरी पटी भी ह हम इसी तरह से इसको लपेट के तयार करेंगे तो देखे बहुत ही आसान है बहुत ही जी है इसमें आपको कोई भी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी बस जितनी जल्दी आप लपेट के तयार अगर कहीं अर्जनसी में जाना है और आपको जूड़ा लगाना है तो उसकी वज़ इस तरह से लपेटने के बाद में जो अभी बढ़ गया है इसको हम क्या करेंगे थोड़ा सा कट करेंगे और बीचो भी संटर में नीचे में इसको हमें किसी चीज से फिक्स कर देना है तो चाहे फेवी कुछ ले लीजिए या फेवी कोल जिससे भी आपको अच्छा लगे उस जाएगा इस तरह से पलट दीजिए और यहां पे फेवी कोल लगा करके आप इसको चिपका दीजिए तो देखें मेरे पास फेवी कोई रखा था मैं उसी को लगा दूगी और लगाने के बाद में ये सुन्दर सा जुड़ा बनके तैयार है अब इसे लगाना कैसे वो भी आप लोग देखें मैं अपने बालों में आपको लगा करके दिखाती हूं बहुत जल्दी से बन जाता है और बहुत ही प्यारा लगता है गजरा लगा लें तो और भी सुन्दर लगेगा तो देखें इस तरह से इसको हमने फिक्स कर दिया आप ये कपड़ा कहीं निकलने व लगा सकते हैं तो देखें क्या करिए सबसे पहले तो आप आगे अगर जो भी जैसे कोई-कोई है पफ बनाता है या कुछ भी करता है तो आप वो कर लीजिए नहीं तो मैं सिंपल ही ऐसे ही बता रही हूं कि इसको इस तरह से बालों को जाल लीजिए और अच्छे से जितनी प्रका फंदे लगाने हैं और इसे आपके बाल हलके ताइट हो जाएंगे जिससे कि आपको जुड़ा लगाने में बहुत ही आसानी होगी तो देखें है ना कमाल कीटिस मतलब तुरंत के तुरंत आप जुड़ा बना सकते हैं कोई दिक्कत नहीं होती है अब देखें बाल हमारे जितने भी हैं आप सही से जाल लिए हैं पिर क्या करिए आगे की तरफ इस तरह से आगे कर लीजिए और जो हमने बना की रख तयार किया है इसके अंदर इस तरह से इसको हमें डाल देना है अगर आपकी चोटी मोटी होती है तब तो बालों है तो कोई दिक्कत नहीं होती लेकिन कम बालों में आप इस जोड़े को प्लटके और पूरे पे हमें इस तरह से फैला लेना है देखिए अपने आप ही पहुत ही अच्छे से बन जाएगा देखे पूरा आमने फैला दिया है अच्छे से अब क्या करिए एक रबड और चाहिए चाहे पतली वाली हो कोई भी रबड आप ले सकते हैं जो भी आपके दीला है उस जगे के बाल थोड़े से पकड़की खीच लीजिए अब देखे कितना सुंदर जुड़ा बनके तयार हो गया है आप चाहें तो इसमें चोटी भी कर सकते हैं नहीं तो इसे हम जुड़ा ही लगा करके आपको दिखाते हैं जैसे चोटी लगा करे चोटी बना के और नीचे में फिर आप गजरा लगा सकते हैं तो देखे कितना सुंदर बन रहा है फिर ऐसे क्या करिए इस तरह से इनको लपेट के और अगर आपके पास जुड़ा पिन है तो जुड़ा पिन लगा दीजिए मैं सिर्फ आप लोगों को दिखाने के लिए बना रही हूं मे जुड़ा हमारा बन के तयार हो चुका है तो इस दिवाली में आप लोग भी अपने जुड़े को बनाईए और सिर्फ एक चुड़ी लगती है यह हमने एक खरीदी थी बालों में लगाने के लिए जुड़ा में तो देखे यह हमारे पास बहुत दिन से रखी थी तो आज ह सुन्दर बन के तयार हुआ है इस तरह से लगाने के बाद में आप खुद ही देखेंगे कि कितना अच्छा आपका जुड़ा बन के तयार इसी तरह आप जो गजरा होता है मोटा वाला क्योंकि मेरे बालों में यह चोटा सा लग रहा है लेकिन मैं सिर्फ आप लोगों को द लेना है तो देखिए यह हमारा जुड़ा बन के तयार हो, देखिए है न कमाल की टिप्स की एक चूड़ी से आप तुरंथ के तुरंथ जुड़ा बना सकते हैं, किसी दुसरे की help भी नहीं लेनी पड़े पड़े। उसका है आप